दोस्तों यदि आप भी एक यूट्यूबर हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल और हेल्पफुल होने वाली है। देखिए होता क्या है कि जब हम लोग यूट्यूब पर वीडियो को अपलोड कर देते हैं, टाइटल लिख देते हैं और उसका डिस्क्रिप्शन भी लिख देते हैं, इसके बाद उसमें जब टैग लगाने की बारी आती है तो उसी सेगमेंट में नीचे जब हम स्क्रॉल करते हैं तो वहाँ पर हमको एक सेटिंग मिलती है या फिर कहीं एक ऑप्शन मिलता है लाइसेंस एंड डिस्ट्रीब्यूशन का, क्योंकि हमें यूट्यूब अपनी वीडियो को मैनेज करने खुद एक लाइसेंस देता है। जब हम वहाँ पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर हमको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक मिलता है आपको स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस का और दूसरा मिल जाता है क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूट्स का। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये तो हमें पहले से ही पता है, इसमें क्या नया है। देखिए पता तो सबको होता है, लेकिन बहुत सारे क्रिएटर्स ऐसे होते हैं जिनको यह पता नहीं होता है कि इसका यूज कैसे किया जाता है और इसका फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं हम कि किस लाइसेंस को सिलेक्ट करने में क्या फ़ायदा होता है। यदि हम स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस को सेलेक्ट करें तो इससे क्या फ़ायदा होगा, यदि हम क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूट लाइसेंस को सेलेक्ट करें तो इससे क्या फ़ायदा होगा। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप इन लाइसेंस का यूज कैसे कर सकते हैं, उनका फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं। आपको सारा को डिटेल में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ, तो वीडियो कंप्लीट जरूर देखिए और चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब जरूर से कर लिए दोस्तों।
अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
तो मैं दिनेश राजपूत, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है कि जैसे यदि आप इन लाइसेंस का यूज करते हैं तो यहाँ से आप अपनी वीडियोज को प्रमोट भी कर सकते हैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस क्या होता है। मान लीजिए आपने कोई यूट्यूब पर वीडियो अपलोड की और वह किसी के पास पहुंचे, अब वो उस वीडियो को देख रहा है, इसके बाद उसने उस वीडियो को डाउनलोड कर लिया। डाउनलोड करने के बाद उसने अपने चैनल पर उसको अपलोड कर दिया, तो उसको आप कॉपीराइट क्लेम दे सकते हैं, कॉपीराइट स्ट्राइक दे सकते हैं, क्योंकि उसने आपका कंटेंट यूज किया। यदि आप स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस सेलेक्ट करते हैं तो आप उसको कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक दे सकते हैं, क्योंकि उसने आपका कंटेंट यूज करा होता है। दूसरी चीज़ उसमें यह भी हो सकता है कि उसने मॉडिफाई करके यूज किया हो, तो उसमें भी आप उसको कॉपीराइट क्लेम दे सकते हैं। या फिर ये भी चीज़ हो सकती है कि उसने यदि आपकी वीडियो को छोटी छोटी क्लिप में अपनी वीडियो में यूज किया है, तब भी आप उसको कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक दे सकते हैं। इसके लिए आपको स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस का ऑप्शन इनेबल करना होगा। चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शन की, जो कि होता है क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूट्स का। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये हुआ कि क्रिएटिव कॉमन मतलब कि वो जो आपका कंटेंट है वो सबके लिए कॉमन हो जाएगा। मान लीजिए आपने कोई यूट्यूब पर वीडियो अपलोड की, उसके बाद वो किसी क्रिएटर के पास पहुंची या फिर किसी व्यूअर के पास पहुंची, अब उसने आपकी वीडियो को डाउनलोड करके अपने चैनल पर या फिर कहीं पर अपलोड कर दिया, तो उसमें होगा क्या कि आपने जो लाइसेंस सेलेक्ट करना, मतलब कि आपको जो यूट्यूब लाइसेंस देता है तो वो तो आपने सेलेक्ट कर रहा है क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूट्स का, तो इसमें आप उसको कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम नहीं दे सकते। इसमें आपका फ़ायदा क्या होगा, मतलब कि यदि आपने अपने YouTube licence में क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूट्स का ऑप्शन सेलेक्ट किया है, इसके बाद अगर कोई यूट्यूबर या फिर कोई क्रिएटर या फिर कोई आपका व्यूअर्स या सब्सक्राइबर है, इसके बाद आपकी वीडियो को अपने वीडियो में यूज करता है या फिर कहीं पर भी अपलोड करता है, तो आप उसको कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं दे सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब कहता है कि यदि आपने क्रिएटिव कॉमन्स सेलेक्ट कर रखा है तो आप उसमें किसी को भी कॉपीराइट क्लेम या स्ट्राइक नहीं दे सकते हैं, क्योंकि वो ऑप्शन होता इसीलिए है कि आपकी वीडियो कोई दूसरा क्रिएटर या फिर व्यूअर्स जो है तो यूज कर सके अपनी वीडियो में। अब आप लोग सोचेंगे इसमें हमें फ़ायदा क्या होगा, हम स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस सेलेक्ट करें या फिर क्रिएटिव कॉमन्स एट्रीब्यूशन का ऑप्शन सेलेक्ट करें। देखिए दोस्तों, इसमें आपको फ़ायदा होगा क्रिएटिव कॉमन्स सेलेक्ट करने में, क्योंकि इसमें होगा क्या कि आप लोग यदि बड़े यूट्यूबर नहीं हैं, मतलब कि आपके पास ज़्यादा सब्सक्राइबर या फिर आपका ज़्यादा ऑडियंस नहीं है, तो इसको सेलेक्ट करने का फ़ायदा होगा। मान लीजिए आपकी वीडियो किसी व्यूअर्स या फिर सब्सक्राइबर ने आपके अपने चैनल पर अपलोड कर दी, वो भी यूट्यूब चैनल चला रहा है, तो उसकी कुछ ना कुछ ऑडियंस तो होगी ही, तो इससे होगा कि, कि आपकी वीडियो जो है काफ़ी सारे लोगों तक पहुंचने लगेगी, जिससे आपका चैनल भी धीरे धीरे ग्रो होने लगेगा। मतलब ये मेरा एक्सपीरियंस है, आप जो भी सेलेक्ट करना चाहो सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि आप, क्योंकि काफ़ी सारे यूट्यूबर ये भी बताते हैं कि आप स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस भी सेलेक्ट करिए। यदि आप स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस सेलेक्ट करते हैं तो आप किसी को भी कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट क्लेम दे सकते हैं। I hope दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ गया हो कि हमें कौन सा लाइसेंस सेलेक्ट करना है या कौन सा नहीं करना है। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोज लाता रहता हूँ और आगे भी लाता रहूँगा। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।